एक था राजा, उस राजा का क्या एक्षा था, कि एक बहुत बड़ा महल बनवाते हैं, अब महल बनवाने के लिए तो फिर समान, आदमी, पैसा, वो सब चाहिए होता है, तो उसके दिवायों में क्या ख्याल आया, कि मैं जितना भव विसाल महल बनवाऊंगा, उतना ज्याद में तो हीरे जवरात भी लगवाते थे, महाराज लोग तो भी ज्यादा लगेगा, तो वो बोला क्या कि ना, मैं भव ही बनवाऊंगा, फिर उसने सोचा कि यार कि भव बन जितना बड़ा विसाल बनेगा, उसमें ज्यादा टाइम लगेगा, ठीक है, तो वो दिमाग क्या कि जादा बड़ा महल बनवाने के लिए जादा माटीरियल लग रहा है, तो आदमी भी जादा लग रहा है, ठीक है, और टाइम भी जादा लग रहा है, तो वो सोचा कि अगर माटीरियल कम रखेंगे, तो महल छोटा बनेगा, लेकिन वो चाहता था कि महल छोटा ना बने, तब उसकी दिमाग में खायल आया कि जो महल है वो कम टाइम में बन जाए, भवे महल ही बने लेकिन कम टाइम में बने तो उसका दिमाग क्या चक कैसे चलता है कि बड़ा बनाने के लिए ज्यादा मेटिर लगता है तो ज्यादा टाइम लगने के लिए ज्यादा लेवर लगता होगा ठीक है तो वो क्या किया कि भव्य विशाल के लिए सब समान मंगवा लेता है और लेवर को वो कम कर देता है मतलब यह तीस लगने थे तो उसने बोला कि नई है पंदरा महीं करवांगो मेरे को आधा टाइम में चाहिए तो इससे क्या हुआ कि वो महल बीडवल का खिचरी बन गया बीडवल खिचरी का स्टोरी साथ पता होगा आप लोगों को ठीक है वो बीडवल ने जमीन पर आग जलाए हुआ था और बास पर उपर कहीं खिचरी बीडवल की खिचरी तो उसका भी यह हो गया था अब आप सोचिए कि ऐसा क्यों हुआ कहां उसने गलत किया उसने गुला कि मुझे भव महल बनवाना है ठीक है भव महल बनवाने के लिए हमको ज्यादा मैं टीड़ लगेगा ठीक है उसके लिए टाइम भी ज्यादा तो अगर टाइम को छोटा करना है तो आदमीं कम लगाते हैं ठीक है और इसी में कहीं वो गलती में फस गया कहां फसा तो उसके लिए हम लोग इस चैप्टर के परहेंगे जो क्लास 8 का 11 का चैप्टर है डारेक्ट और इंवर्स प्रोपोर्शन्स ठीक है नमस्कार मित्रों म मैंने छोटा इसलिए क्योंकि मुझे बताना है पहले एक बड़ मैं explain कर देता हूं तो फिर मैं बुक पर भी चलेंगे देखेंगे बुक को थोड़ी न छोड़ेंगे ठीक है बुक वो क्या बोलें उसको जैसा आपको फील आता हूँ किताब उसे प्यार हो तो देवता बोल पर प्यार प्युर्वाइन ने यह उसकता है कि माल लीजी आप ढौान पेगए अपने पुचा खिली सब्सक्राइब. पूछते हैं, और फिर आप बोलते हैं कि यह करके मैं आलू 30 रुपै के का है, तो आप एक काम किजिए, मैं इनको 3 रुप्रॉपै देजिए, तो फिर आप त्यूआ में मुल्टिप्लाइब करते हैं, पचास पैसे एक अथा सायथ, आजकल पता नहीं कितने का मिलता है, पांच रुपए का तो मिलता ही होगा, किसी को अगर पता हो, पैंसिल का दाम क्या है चल रहा है आजकल, तो प्लीज कमेंट बताईए, ठीक है, उन्हें टराज का पैंसिल होता था, रेड कलर का होता था, उस पैंसिल के दाम पूचा, उसने पांच रुपए बताया, ठीक है, अब आपको चाहिए कि भाई, मेरा जो छोटा भाई है, उसको तो पांच-छे पैंसिल लगी जाएंगे महिने मैं, तो मैं पांच पैंसिल ले लेता हूँ, ठीक है, ज्यादा और चाही होगा, तो अब क्या आपको अपना कोई घर बनाना हो कहीं पर, तो उसके लिए कुछ मटीरियल लगेगा, ठीक है, अगर आपको दो रूम का घर लगाना हो, तो उसके लिए कुछ मटीरियल लगेगा, तो आप देखेंगे कि एक रूम में जितना हमको मटीरियल लगा, दो रूम में उसके ऑक्लेमितर चलेगा ठीक है और आजी ये किसी चीज़ पर एक पेज लिखने में अपको एक गंटे का समय लगता तो लिखने है उसको अगरा रहे हैं तो दूसरा activity भी बढ़ रहा है कि और वह एकdade आशियों में बढ़ता है यह बहुत इंपेस्टबॉइट है बढ़ने के लिए बहुत में पुछ बढ़ सकता है जैसे लिकर माल ली जी अपने थे सफिरे अपने प्रकेस स्पीट पर चला एक लिटर वन पया थेम घाले सकते हों हैजबर आंच्ट समझे और हमाडे होती है दूरे हूं हम लोग मारुती जो चोटा होता है ठीक है वैसा कोई गारी हो कि अगर आपने 50 km के स्पीट से आपने एक लिक्टर तेल जलाया तो वो क्या है कि आपका 20 km चला गया चल गया थीक आपने अगर 90 के स्पीट से एक लिक्टर तेल को कंजूम किया नवे की स्पीट से एक लिक्टर तेल को कंजूम किया तो ऐसा हो सकता है कि वह आपका पिछली बार 20 km चला तो इस वार 18 km चले चीक है यह हो सकता है 22 km चल जाए एक लिटर में तो हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं हम जो बात कर रहे हैं उसमें क एक कॉंटिटी को बढ़ाएंगे दूसरा भी बढ़ेगा और एक प्रपोर्शन में बढ़ेगा इसलिए यहां पर डाइरेट के साथ प्रपोर्शन वर यूज किया गया है यह बढ़ेगा तो यह भी बढ़ेगा तो हो सकता है कि वह रेशियो में ना बढ़े ठीक है माल लेते वैं परी मिलेटर से आप उन्हें दौरना शुरू किया जैक होगा आप एक किलोमेटर कुछ quiet थ्था बदा नमर लेते हैं 10 किम अव यहां पंदर किलोमीट में 1000 मिनाट मेंrap मालत था ज्यादा कम हो गए एक स्कुंद इतनों है इसको रबर नहीं दिख़राई पहीं हाँ तो इसको क्या करते हैं एक इसको उल्टा लेते हैं एक आवर में एक घंटे में आप को कि वन आवर में डौर गया है कि मां लेते हैं फनदर किलुमेटर ठीक है फोड़ा ज्यादा है बड़ इतना नहीं होता यह है लेकिन माल लेते हैं निक कि फोड़ा बढ़ता गया ना स्वर पर वरहीचीं एक घंटे में 15 दो रहा है तो दो घंटे में टोटल 30 दो रहेगा टोटल 30 यह मैं टोटल लिख रहा हूं नहीं यहां पर टोटल है यह मैं वहीं कन्फूज हो रहा था क्या लिख रहा हूं नहीं दो वार में 30 km, तीन आवर में 45 km, ठीक, एक quantity को बढ़ा रहे हैं, तो दूसरा quantity बढ़ रहा है, एक यह example, दूसरा example यह है, कि एक आवर में 15 km टोटल दौर आवो, दो आवर में 35 km दौर आवो, तीन आवर में 55 km दौर गया वो, ठीक है, यह टोटल लिख रहे हैं, यह भी टोट क्या difference है, एक quantity 1, 2, 3 आवर जो है, बढ़ रहा है नीचे की और, तो इसका km भी बढ़ रहा है, 15, 35, 45, ठीक है, इसमें भी वही चीज़ हो रहा है, इसमें भी बढ़ रहा है, इन दोनों में क्या है, कि दोनों में हम बोल सकते हैं, यह direct relation है, ठीक है, क्या बोल सकते हैं, इसमे क्यों अगर निकालें, तो एक आवर में दोर जाता है, पंदरा, इन दोनों में डेफरेंस देखें, कितना आ रहा है, इन दोनों में डेफरेंस क्या देखें, पंदरा आ रहा है, मतलब कि 1 by 2 अगर इधर, this by this करें, 1 by 2, इधर क्या आ जा रहा है, 15 by 30, 15 by 30, ठीक है, इसको औ 1, 2, equal to 1 by 2, this is 30 by 45, 15, 2 is a 30, and 15, 3 is a 45, ठीक है, यह एक constant ratio में चल रहा है, कुछ गरवर हुआ, yes, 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 I am sorry, यहाँ पर एक छोटा सा mistake हुआ है, ठीक है, यह मैंने जो ratio लिया न, उगलत ले लिया, यही तो मैं बोला, 1 by 2, 2 by 3 कैसे बना है, यहाँ देखिए, one hour में 15 किलोमेटर चलता है, तो एक घंटा में 15 किलोमेटर, तो 1 by 15 हो गया, equals to 2 hour में 30 किलोमेटर चलता है, तो 2 by 30 हो गया, equals to 3 hour 45 किलोमेटर चल गया, यह 3 by 45 हो गया, अब इनको यह कर जे, काट किया जाएगा 1 by 15, 2 से काटा मैंने इसको, 3 से इसको काटेगा, 3 1 जा, 3 15 जा, 45, तो ये रेशियो जो था, ये constant था, ठीक है, वो मैं गलत लेने लग गया था, ठीक है, वो आता है, बट उस अलग फार्म में आता है, वो जब हम आएंगे, तो मैं उसके बारे में भी question, ठीक है, अब इसमें क्या पंगा हो रहा था, इसमें 1 by 15 तो आ रहा था, चलो ये तो एक रेशियो आया, 2 by 35, इकोल स्टू 3 by 55, अब आप अगर इसको सॉल्व करेंगे, तो ये 1 by 17.5 हो गया, है ना, 2 35 का आधा कितना होता है, 1 by 17.5, यानिकि इक्वल ये, इसको इक्वल आप इसको देखिए, 31, 3, 17,351, 18,356, 18.something आएगा, ठीक है, 18,354 होता है, तो अब ये देखिए कि ये इधार भी बड़ा बर नहीं है, मतलब ये रेशियो में नहीं ऐकर कर रहा है, ये 1 by 15 रेशियो था, 1 by 17.5 रेशियो था, ये 1 by 18.something रेशियो था, ये ये इक्वल ये इ कर सकते हैं इसको डाइट रिलेशन कर सकते हैं तो एक जी इसको पॉल देंगे यह पूर्पॉर्शन कभ बोलते हैं और प्रकोर्पउर्शनक नहीं भीन प्राइएं थीक है कि नेच्स पाट पर आते हैं एक सेकंड बनास अब इस में एक चीज है इसको डी प्रेजेंट कैसे करते हैं चीख है इसमें अभी हमने देखा कि दो कॉंटिटीटीज हम दो कॉंटिटीज हैं इस में कौन कौन से हैं आवर और किलोमीटर था तो हम बोद सकते हैं उसको दियरेंट अगर परपोर्चन में है हम इसको स्गों करें गे एक्ष इस पर्मॉषिनल टू थिक हैो इसको इसको क्या परते हैं प्रोल्वरफेंगे नहीं किस के साथ है हमको solve करने किसके साथ आता है equality के साथ किसके साथ आता है हमको solve करने equality के साथ कभी हमने equation देखा है x plus y equals to 5 यह equality के साथ यह होता है तभी हमको solve करने आता है या फिर inequality हो x plus y is greater than 5 या less than 5 कुछ भी हो x plus y करके इस case में क्या होता है कि हमको solve करने आता है सवालों को ठीक है किस चीज के साथ हमको नहीं आता है इस डिरेक्ट प्रपोर्शनल का जो साइन है इसके साथ हमको स्वाल करने नहीं आता है ठीक है तो हम क्या करेंगे इसको रिप्लेस करेंगे किसे रिप्लेस करेंगे इक्वल्टू से रिप्लेस करेंगे इक्वल्टू से की चाहिए जैरी सी बात है कि जब हमने यह एक फंडा हो रहा था जो घो रहा था तो मतलब पुछ रेश्यो वाला फंडा भी इस रेजेंट इन चाहिए उसके लिए हम लोग क्या बोलते हैं यहां पर के बोलते हैं ठीक है के इस रेश्यो अब एक्जांपल लोगा तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा ठीक है क्या है हमारा डेश्यो है तो किसी भी द्रेंट प्रपोर्शन को इक्स प्रॉपोर्शने सकते हैं एकस इकोक जूट्स के वाई जहांपर एक इस रेश्यो डेश्यो चीक है अब इसको सवाल को लेते हैं एक जो पुराना सवाल लिया था एक घंटे में वो 15 km चल रहा था दो घंटे में 30 km चल रहा था दो घंटे में 30 km चल रहा था तीन घंटे में 3 आर्स में वो 45 km चला जा रहा था ठीक है अब क्या को क्या लेख सकते हैं k equals to x by y माल लेते हैं यह x को represent कर रहा है, यह y को represent कर रहा है, ठीक है, तो हम क्या बोल सेते हैं, k की value ले लिए, k क्या, k equals to x by y है, x क्या है, इसको हम x1 बोल लेते हैं, इसको x2, x3, इसको y1, y2, y3, चुकि यह y को represent कर रहा है, वाइड का मैंने अलग-लग नाम ले लिया ठीक है तो यहां पर किसी एक से निकाल लेते हैं इस से निकाल लेते हैं यहां से अगर हमको निकालना हो माल लिजिए कि आपको ना सारा वैलियूस नहीं पता था सारा वैलियूस नहीं पता था माल लेते कौशना यहां लेते हैं माल लेते हमको 45 नहीं पता था ठाएव यहाइटसी जो ता उडल पता है ठीक है या एक्सफॉर मा लेजिए एक्सफॉर एक्सफॉर में ले लेता है कि हमको एक्सफॉर नहीं पता है हमको वाइफॉर इसके दो तरीके हैं इसके दो तरीके हैं, पहला तरीका क्या है, कि x1 by y1 equals to x2 by y2, ये k के बराबर था, ठीक है, k के बराबर था नहीं है, ये हमारा किसके बराबर था, k के बराबर था, equal to k था, equal to x3 by y3 बोल सकते हैं, तो चाहिए तो आप k को लेकर के solve कर लिजिए, और k को लेकर solve नहीं करना है, तो that ratio ही ले लिजिए, k के value, आपने बोला कि यार, k मैंने को थोड़ा समझे नहीं आ रहा है, तो हम लोग सिधा ratio लेके चलते हैं, तो पहले हम लोग क्या करेंगा, सिधा ratio लेते हैं, k के को अभी हटाते हैं, ठीक है, हम सिधा सिधी ये लिख सकते हैं, x4 by y4, ठीक है, ये लिख सकते हैं, सिधा सिधी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये ratio तो सेम था, अब हमको निकालना है, x3 by y3, x3 by y3 equals to, कोई साब भी ले लिजिए, इन दोरों का पता ह और y1, y2 पता है, तो कोई साब भी एक उठा लेते हैं, x2 by y2 उठा लेते हैं, तो x2 by y2, now, x3 की value क्या है, 3 है, by y3 नहीं पता है, खोजना है, x2 की value क्या है, 2 है, y2 की value क्या है, y2 की value 30 है, तो y3 equals to क्या आ गया, 3 into 30 by 2 equals to, 3 से 3 कटेगा, 5 से 5, 5 से ये कटेगा, 15 बार में, sorry, 2 से कटेगा, 15 बार में, 15 3 जा 45, ठीक है, थोड़ा साब से लिख देता हूं, मैं, confusion ना हूँ, 3 into 30 by 2, 2 1 जा, 2 15 जा, ठीक है, 15 into 3 is 45, ठीक है, यहां समगों क्या पता चल गया सीधे, कि यहां पर 45 value आएगा, यह value तो पता ही था, मैंने इसको हटाया था, और फिर मैंने calculate करके दिखाया आपको, अगर हम बोलते हैं कि नहीं, यार, मेर्मेर को ना किया के हिसाब से करना है, ठीक है, चली किया से पहले हम X4 भी खोज लेते हैं, अब X4 खोजना है, तो हम क्या करते हैं, हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे X4 by Y4, अब कोई साभी value उठा सकते हैं, ratio में तो सभी सेम है, अब इन में से कोई साभी value आप उठा लेजे, X4 तो खोज नहीं है, तो यह 3 में इसको उठा लेजिए, तो अभी हम लोग नया नमीली दोलन हमारी कौन सी है, X3 by Y3, हम इसको यह पकड़ लेते हैं, ठीक है, चलिए, X3 by Y3, ठीक है, X4 क्या है, नमको नहीं पता है, Y4 क्या है, 60 है, X3 कितना है था, 3, Y3 कितना नहीं दूलन कितनी है, 45, तो X4 इक्वर 15, 3 जा 45, 3 जा 3, 3 से 3 कड़ गया, इक्वल टू यह 4 आ गया, यानि कि इसकी वैलियो 4 हो जाएगे, ठीक, आपको क्लियर रहे यह चीज, यह 4 हो गया, यह 45 हो गया, अब हम बोलते हैं कि भाई, यह तो एक रेशियो आपको पता है, और दूसरा रेशियो आप आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है, इसमें ध्यान रखने की बात क्या है, कि आप कभी भी यह जो एक्स वाला पार्ट है, यह एक्स 3 और एक्स 4 जो है, वो एक्स के ही सिब्लिंग्स होंगे, ठीक है, गलती से भी वाई का वैलियो उठा के एक्स 3 की जगवा पर उल्टा मतलिग दीजेगा, न अब है हमारा अगला सवाल, कि भाई हमको न यह ऐसे ठीक है, यह मैथड अच्छा है, लेकिन के वला मेथड बताओ, ठीक है, क्यों के वला मेथड के थूरा स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है, करने के लिए भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें, और यह आप जिस लेवल पर हैं, एट के लेवल पर हैं, तो आप आराम से कर सकते हैं, साथ में आठ में लेवल पर आप ऐसे भी करेंगा, चलेगा, बट के वला थुरा बढ़िया लगता देखने हैं, और के वला जो चीज है, वह आपको 11-12 लेवल और फ़र्दर आगर रिसर्ज व करते हैं, के वला फैक्टर कई से यूज करते हैं, अब के बराबर क्या बताया था मैंने, XYY और XY X की YYY क्वाइभाइभाइवाइवाइवाइगा क्या क्या हो सकता है, X01 YY1 हो सकता है, X2 Y2 हो सकता है, ऐसे करके चलता चला जाएगा जितना भी पीर अश्यो हो, चीक है, सब्सक्राइब च्छोटा ही के लिखते हैं इसको तो हम कौन सा उठाले को इसा पहला ही वाला उठा लेते हैं हम को रेशियों से ही तो मतलब एक्सवन वाइवाइवन क्या होता है यहां देखिए एक्सवन इस वाइवन इस फिफ्टीन यह की वैल्यू हो गई ठीक है अब हमको निकालना था एक्सवन तो हम इसको लिख सकते हैं कि एक्सवन यहां पर पूट करना शुरू करते हैं क्या है क्या एक्सरी क्या थामारे पास री था और नीच च्छीष क्या था था मतल norm यह तो वाइट्री इक्वोल Gu एक्सफोर पता एक्सफोर निकालना था एक एक्सफोर भी निकालना था तो रेशियों से वही रहेगा इस इस इसको लिख सकते हैं एक्सफोर भाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइव 60 तो X4 इकोल्सuencia 60 तो kijken एक्सथे समय किसे और आपको आपको करा क्या से अप्रोच करते हैं और प्रोपरिशन तो कैसे अप्रोच करते हैं एक्सटू वाय इकोलजेंस ट्रिभाएब डिच्छ ये डूरे लिए लिक्षमतिय को आपको, अगर कोई ratio में हो, x1 is to y1, s2, x2 is to y2, ठीक है, ये अगर है ऐसा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिखते हैं न, x1 by y1 equals to x2 by y2, और इसको हम लोग के के बढ़ा बढ़ा है, अगर आपने साथ पढ़ा भी हो, इकोल सिस को k के बढ़ा बर हम लोग बोल देते हैं, ठीक है, आपको ये समझ मागए कि k के कैसी करना है, और proportion में लिख करना है, ठीक, अब आजाते हैं किताब पर और उसमें देखते हैं क्या क्या अपना ये है, ठीक है, जो theory वाला part है, वो please आप खुद पढ़िए, ठीक क्यो होते हैं, और इसको इपढ़ाता है, को इंप पराता है या फिदक को पराता है, वो भी सिख्चक है, ठीक है, ठीक है, बड़ा हो जा सिम-सिम देखिए तो अब इसमें कुछ बहुत कुछ बताने वाला नहीं है ये एक्जामपल से ठीक है number of article purchased increases the total cost also increases total cost also increases more money deposited in bank more than interest ठीक है as the speed of vehicle increases time taken to cover the same distance decreases okay यह तो इंट्रोडक्शन का पार्टे डार्ट प्रपर्शन शुरू नहीं हुआ है तो आप यह देख लिए कि यहांपल कई पर यह दूसरा वहला निचे जा रहा है और किसी दूसरा वहला उपर जा रहा है तो यह पनाटी च्रपतिश को टाइस प्रप्रशन ता प्रपोर्शन कि यूँज कियो एक रेश्यों मैं आकर कर रहा था ठीक है वह हम देख चुके हैं अब इसमें आप इन चीजों को पढ़िए ठीक है अब इसमें आप क्या देख रहे हैं यह x है यह y हो गया ठीक है तो 1 by 36 जो है क्या x by y k equals to x by y equals to 1 by 36 यह बेसिक एक रेशियो है अब आप देखेंगे यहां पर तो यह भी उसी र 608 equal to 1 by 36 होता है ठीक है 5 by 180 कितना होता है 5 by 180 equals to 1 by 36 ही होता है ठीक है तो कहने कर यह मतलब है कि यह जब प्रपोर्च्यम में आपकर कर रहे हैं जो इसको बोलते हैं डारेट प्रपोर्च्ट एक चीज़ दूसरी चीज़ जब वो मल्टिप्लाइब हो रहा है मतलब जब वह इ आएगा ठीक है common factor क्या निकल के आएगा ठीक है common factor निकल के आसकता है आपका 1 का 2 का 3 का 4 का 5 का जैसे यहां पर क्या हो रहा है कि एक किलो सुगर का दाम कितना है 36 रुपया है ठीक है तो 3 किलो का दाम कितना होगा 108 है तो इसको अगर तीन से मिल्टिप्लाइब किया तो नीच तो यार आप लोगों को निए यह बहुत इंपॉर्टेन पाट है इसका जो नगलेट करते है डेश्यू एक्ट डज नॉट चेंज ठीक है डेस्यू एक्षक्ट यूडज आप चैंज अब इसमें एक सवाल है कि पेट्रोल चार लिटर पेट्रोल में साथ किल मित चल जाता है और देखिए और इसका रिश्यू क्या है रिश्यू इस वाले का रिश्यू है 4 by 60 x and y equals to k equals to 4 by 60 तो यहां से क्या जाएगा इसको थोड़ा सा और बहुत जुदा जुदा है इसको थोड़ा करीब लाते हैं यह न है ठीक है y equals to 15 स्कॉर कितना होता है 225 होता है ठीक है इसका यहां पर 225 हो जाएगे ठीक है अभी यह क्या था कि इसमें हमने यह तिगुना हो रहा था चार लिटर पेट्रॉल बारा लिटर बन रहा था मैंने ठीस मिल्टिप्लाइब हो रहा था तो 60 मिल्टिप्लाइब होगा है यह ऐतलर केस्स ले रहे हैं यह रियल केस नहीं है आइस होता है ठीक है हार लेटर पेट्रोल मिंद में अल hog चलता है करे मैं अपनी उसका नाहता हूं ते रा कभी 24-15 और we तो यह कैसे दो यह कर देते हैं तो दसब चलेगा ठीक वरीश्जंस को लोगे निग्लेक्ट कर देते हैं ठीक एक चीजर हो गया अब मालते हैं यह 15 पर अब यहां पे 4 को 15 पर लेके गया है कि टीन 4को 15 पर लेके गया है कि तो 15 divided by 4 जितना होगा इकवल कितना हो जाएगा यह आते हैं उस चीज़ पर एक चीज़ यहां पर है जो बताना है मांकि अभी आपको निकालना हो तो यह आप केस निकालिए ठीक है केस निकालेंगे आपको अराम से यह भी निकल जाएगा यह भी निकल जाएगा ठीक और यह फैक्टर वाली बात थी जो मै 20 दे रहा है ना 420 दे रहा है 4 5 जो 20 होता है ये से ये जो जाएंगे तो इन्टू 5 करेंगे तो ये से क्या करेंगे इन्टू 5 करेंगे तो 16 इन्टू 5 इस 300 ठीक है अब ये सब क्या दो क्या है यहां पर ये दो दो है एक ये वाला और एक ये वाला यह फोर्क मल्टिपल नहीं है इनमें हमको रेश्यो लगाना ही पड़ेगा ठीक अगर इस आप नहीं लगाना चाहते हैं तो उसके लिए जो सिस्टम है वह अभी आएगा नेक्स्ट लाइन में वह पहले बता दो उसके बाद फिर हम इस पर जाएंगे कि हमको कौन सब लेना चाहिए मेथड तो एक तो आपको यह समझ में आ रहा है कि हमने अभी क्या बात किया कि एक्स वन बाई वाई वाई वन इक्स टू बाई वाई टू अगर यह ट्रू है जो कि डाइर्ट प्रोपर्रशन ट्रू होगा ठीक है तो हम इसको और क्या लिख सकते हैं इ में हैं तो में होगा यह नीघर देशु रुख सकते हैं एक और सब्सक्राइब यह लिखना रहा है और तरीका बता रहा हूं मैं जस्ट ऑर सेमी है कुछ भूत डिफरेंट नहीं है बड्माली तेंकि त्थरा इस में अलग वाई रुदी सम्झा है इसको, तो x1 by y1 equals to x2 by y2, implies that x1 by x1 by x2 equals to y1 by y2, ठीक है, this sign is called implies that, ya implies, सिधा implies बोलिया, that ठीक है, x1 by y1 equals to x2 by y2 implies x1 by x2 equals to y1 by y2, यह अगर true है, तो ही यह true होगा, ठीक है, यह true नहीं है, तो यह true नहीं हो सकता, ठीक, आपको यह ध्यान रखने, वो तह कहने, इसका थोरी पार्ट जो होता है, कभी-कभी थोरा मतलब समझों कम आता है, लेकिन जैसे आप numericals पर आते हैं, वो अराम से हो जाते हैं, जैसे आपको यह अभी मैं यह निकालना था हमको, ठीक है, तो हम पहले कैसे निकाल रहे थे, एक ओना वाई वन, 4 by 60 equals to 8 by y, ठीक है, यहां से कैसे निकाल रहे थे, यह भला फंडा लगा रहे हैं हम लोग, यहां से कैसे निकाल रहे हैं, तो यह उपर लेके जाएंगे और इधर उल्टा करके लेके शवरिया है, कभी, कभी हम देमाग नहीं गरम होता है, तो इसका लेकर हं गरम हो जाता है, छलिया आ जाएंगे इसमां सफिशेंट, सब में नहीं है, यह व्यां पूरजिभ हो भी बहुत लेटेस्ट है मतलब हो सकता है दो साल आपडेटेड होने लग जाए बट फिलाल तो लेटेस्टी है और यह मैंने छे सल पहले ही खरीदा था तो उस्टाम की सबसे मैंने बहुत एडवांस लैप्टप खरीदा था ठीक है तो अभी ऐसा है कि इसका मतलब पुडाना नहीं हुआ है लेकिन नया नहीं रह गया एकदम एक्जैक्टली जो आपका है ना बीच का वही है यह दो साल में हो सकता है कि पुडाना साइट बढ़ जाए बट अभी तब बहुत बढ़ी परफोर्फोर्मेंस इसका हां हड़ी उड़ी थोड़ा हो गया है एक मोटा मोटी है ठीक वाई इकवल्स टू अब इसमत कुछ नहीं ड़ा गया एट बाई एट इन्टू सिस्टीवाई फॉर ठीक फूर्वन जा फूर्टू जा सिस्टीटू जा वन ट्वेंट यहां वन ट्वेंटी आगे एक तो यह तरीका था जो हम लोग अभी तक देख रहे थे और एक के वलत होता ही यह निकल लेजिए उसकेबाद सारही निकल जाता है यह में क्या होता कि आप जैसे एक चुर्ण वाइऍक स्पों ओप्लं होता है जलत हो जाएक एक सेकन्ड दिष्स पीड़ आते हैं एक व्युड़ात है है ठीक है this is equals to k मैं इसको black में लिखता हूं यहां पर this is equals to k but this is not equals to k क्यों नहीं है k के बराबर ठीक है क्योंकि मैंने हमेशा मलब सुरू से आपको यह बताया है कि x y y जो है वो के के बराबर होता है यहां पर हमने इसको इससे यह तो लिख लिया कि x1 y x2 equals to y1 y2 but this is not equals to k के हमेशा x1 y y1 होगा या x y y होगा ठीक है x y y x1 y1 x2 y y2 जो भी होगा x y y के ही इसमें k होगा कि जब आपने इसको यह लिख दिया तो उसके बाद यह चीज़ फॉल्स हो जाता है मैं लब फॉल्स करने मतले इक्वल टू किये नहीं होगा यह ठीक है यह हमेशा ध्यान रखिएगा सवाल आएगा गलतियां करेंगे तो आप फुदी सीख जाएंगे ठीक है बीना गलति किया नो कोई सीख नहीं सकता हुआ कि की लगता हो कि processes चलाना इंड़ा वर मैं लेको लगता है कि 10,000 में एक ही आदमी होगा जो बीना गेरे साइकल सीख जाएगा तो कहीं ना कहीं तो हमारे पास 50 मिल जाएगा 102 50 हाजाएगा 550 य्कोंट पसर तो चैब आप Campaign किन दिकलेगे तो आपको एक पहले से ही स्वाल किया हूआ मिल जाएगा पहले से ही यह स्वाल्व किया वा क्या गती तो असान है 250 कि स्वाहिव पुत आप को तो साथ आठ नमबर निकालना हूँ एक लाइन से, मलब एकस लेकर के एकस नाइन तक दिया हूँ और बीच तो चार पांच नमबर खुजने हो और हर बार आप एकस नमबर करते जाएंगे तो आपको टाइम करता है, तो एक बार आपने जैसे ही वो के निकाल लिया, तो K आप हरो जहर जगा पूट करते रहें, आप हर जगा 5 पूट करते जाईए, आपका काम होता जाएगा, नहीं तो ये हर बार आपको डिवाइट करकर करना परेगा, तो ये असान नमबर ता इसलिए आप हर बार इसको अराम से कर सकते हैं, लेकिन वही कुछ अगर tough numbers होता, फूट fractions में होता, ये tough numbers होता, तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा, तो केक, इसलिए मैंने आपको बोला कि करने के लिए आप वैसे कर सकते हैं, बट केक निकाल के करना is a smart way, ठीक है, और के आगे तक भी काम आता है, ये तो मैंने बोलाई हुआ है आपको, ठीक है, एक तो बाई 12, इक्वल्स तो य1 बाई 2, य1 बाई 2, तो य1 हमको नहीं पता है, इसको हम य बोल जेते हैं, और य2 हमको पता है, एक्स वाज़सी है, तो य इक्वल्स तो य इक्वल्स तो 8 इंटू 18 बाई 12, छीक, 6 2 जा, 6 3 जा, कुछ गरबढ हुआ किया है, इसमें, एक्स वाज़सी था ना, यहाँ, एक्स वाज़सी था, वही तो मैं बोलो, क्या गरबढ होगे, 6 2 जा, 6 3 जा, यानि 30 बार में एक एक्वल्स तो यहाँ से 4 इंटू 30 हो जाएगा, 4 इंटू 30 बचा, इक्वल्स तो 120, छीक है, तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, तो अगर य यह ब्लाय है, थो इक्वल्स टू किय होगा, घ्यक है, इससे हम इधर भी जा रहे, और इससे हम इधर भी जा रहे हैं, लेकिन इन दोनों में आप थे एक्स तो कोई यह रिलेशन नहीं है, चिक है, उसरा खित्जा रिलेशन है, एक्स बाइ यह से रिलेशन है, छीक? ठीक आप ये पढ़कर देखिए आप आपको ये समझ में आने लग जाएगा ठीक हम सवाल लेंगे और सवाल में हम लोग और अच्छे से देखेंगे अगले पार्ट में और फिर हम लोग इसको देखेंगे अगले पार्ट में और फिर हम लोग इसको और आगे बढ़ाएंगे चीजों को चीक है चली तैंक यू टाटा सीया